आज मैं आपके लिए naylon sabudana ki recipe लेकर आई हूँ। इस तरह से साबूदाना तो मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं, पर घर में बनाने की ये रेसिपी मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ। बहुत आसानी से आप इसे घर में झटपट बना सकते हैं, एकदम कम खर्चे में। बाज़ार से लाते हैं तो बहुत ज़्यादा महंगी मिलती है और व्रत के दिनों में तो इसे रोज़ ही हम खाते हैं। तो मैं इसे इस तरह से घर में बनाती हूँ, तो मैं आज आपको वही रेसिपी शेयर कर रही हूँ आपके साथ। तो ये देखिए, ये देख फोड़ने से देखिए कितने अच्छे से फूट जाती है। घर में भी बनाएंगे तो बिल्कुल इसी तरह से नॉर्मल साबूदाना से भी बन जाएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, एक बड़ा बर्तन ले लें तो एक गंजी मैंने लिया है यहाँ पर, उसमें मैंने चार ग्लास के करीब पानी डालकर इसे अब हम अच्छे से उबलने के लिए रख देते हैं। तो ढक दें इसे और जैसे ही इसमें इस तरह से उबाल आने लगेगा हम इसे खोलेंगे और अब हम इसमें डालेंगे इस तरह से साबूदाना। तो मैं यहाँ पे जो घर में नॉर्मल साबूदाना होता है उसको मैंने लिया है, जो बड़े साइज़ का जो साबूदाना होता है उसको हमने लिया है हाफ कप और उसको हमने यहाँ पे डाल दिया। आपको जितना भी बनाना हो आप उसी इसी तरह से बना सकते हैं। अब इसे हम ढक देंगे। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए इसी तरह से कुक करेंगे। लो हीट रखेंगे। यहाँ पे मैं आपको घर में मौजूद साबूदाना से बनाना बता रही हूँ। तो अगर आपको इस तरह से बहुत बड़ा वाला साइज़ का बनाना है naylon साबूदाना, तो आप इसे ऑनलाइन स्टोर से इस तरह से बड़ा वाला साबूदाना आता है जिसे हम लार्ज सागो के नाम से ऑनलाइन मंगा सकते हैं। तो इस साबूदाना से भी आप सेम इसी मेथड से बनाएं तो ये भी बिल्कुल इसी तरह से बन जाएगी। तो यहाँ पर सस्ते में आप घर पर छोटे वाले साबूदाना से इसी तरह से बना सकते हैं। यहाँ पर पाँच मिनट हो चुका है और इसे हम थोड़ा सा हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हल्के हाथों से चलाएंगे इसे। अब इसे हम पाँच से छः घंटे के लिए छोड़ देंगे इसी तरह से ढककर। अगर बड़े साइज़ के साबूदाने से बना रहे हैं लार्ज वाले से, तो उसे कम से कम आठ घंटे तक छोड़ें। ये देखिए, पाँच घंटे के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत अच्छे से बड़े-बड़े हो चुके हैं। जितना भी पानी है इसको इस तरह से निकाल देंगे और ये जो है साबूदाना इसको फिर से वापस से हम उसी बर्तन में डाल देंगे और इसमें हम वापस से तीन से चार गिलास पानी डाल देंगे। अब हम वापस से इसे कुक होने के लिए हीट पर रखेंगे। लो हीट रखें और लो हीट में इसे हम अब कुक करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे ढक दिया है और ढककर अब हम इसे तब तक कुक करेंगे जब तक ये अंदर से पूरी तरह से कुक ना लगने लगे। सही ट्रांसपेरेंट नज़र आ रहे हैं एकदम। ये देखिए, अब हम इसे प्रेस करके देखते हैं। देखिए एकदम अच्छे से अंदर तक कुक हो चुके हैं। बस इसी स्टेज तक हमें इसे कुक करना है और अब हम गैस को बंद कर देंगे। इसका जितना भी पानी है वो पूरा हम ड्रेन कर देंगे इस तरह से।
अब या तो आप इसे सीधे नल के नीचे ले जाकर पानी डालकर धो सकते हैं, नहीं तो इस तरह से ग्लासेस में पानी लेके इसे अच्छे से धो लेंगे। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से धो लिया है और पूरी तरह से ये ठंडा हो चुका है। तो इसको हम एक प्लेट में डालकर इस तरह से फैला देंगे। तो इसे या तो आप धूप में फैला सके सुखा सकते हैं इस तरह से, या फिर आप फ़ैन के नीचे भी सुखा सकते हैं अगर आपके घर में बिल्कुल भी धूप नहीं आता है। तो इसे जब तक अच्छे से सूख ना जाए तब तक हमें इसे सुखाना है। उसके बाद आप इसे स्टोर करके नॉर्मल तरीके से रख सकते हैं। ये देखिए सूखने के बाद मैं दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से पूरे ड्राई हो चुके हैं। इस तरह से सूखने के बाद आप इसे स्टोर करके रखें और जब मन चाहे तब बनाएं साबूदाना का चिवड़ा। तो ये देखिए अभी तेल को मैंने गर्म करके रखा है और इस तरह से डाल दिया है इसमें आधा कटोरी। देखिए कितनी जल्दी से फटाफट से ये फूल गई। और ये जो है ये खाने में भी बहुत हल्की लगेगी, बहुत ज़्यादा कुरकुरी बनेगी ये। तो साबूदाना चिवड़ा बनाने के लिए थोड़ा सा हम यहाँ पर मूंगफली को भी फ्राई कर लेंगे इस तरह से। अच्छे से जब ये क्रिस्पी हो जाए तो निकाल लेंगे। और करी पत्ता इसमें फ्राई करके हम डालेंगे। ये देखिए इस तरह से। थोड़ी हरी मिर्च भी हम फ्राई कर लेंगे। ये सब डालकर आप इस तरह से साबूदाना चिवड़ा बनाएं। तो सबसे पहले हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, सेंधा नमक, और थोड़ा सा चुटकी भर पाउडर शुगर डालेंगे, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी हमारा sabudana namkeen बनकर तैयार है।